नमस्कार दोस्तों, टू The Point में आपका स्वागत है। हम लोग CTET previous year question paper solve कर रहे थे, जिसमें आज हमारा ईवीएस का तीसरा PYQ है और आज हम लोग सॉल्व करेंगे 29 जनवरी 2012 में पूछे गए ईवीएस के 30 क्वेश्चंस को। आप ईवीएस का कोई सा भी PYQ देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से आप PYQ देख सकते हैं। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है, भार उत्तोलकों को प्रायः ज़्यादा मांसपेशियां और बॉडी मास बनाने की आवश्यकता होती है। इस उद्देश्य के लिए उन्हें ऐसे आहार लेने की आवश्यकता होती है जो किससे भरपूर हो, यानी कि ऐसे आहार बताइए जिससे मांसपेशियां और बॉडी मास बने। कार्बोहाइड्रेट होंगे, वसा होंगे, विटामिन होंगे या प्रोटीन होंगे। तो देखो, जो कार्बोहाइड्रेट होते हैं वो हमें तुरंत एनर्जी देने के लिए होते हैं। वसा जो होता है वो लंबे समय तक एनर्जी देता रहता है। जो विटामिन होते हैं वो हमें रोगों में लड़ने में सहायता करते हैं। लेकिन जो प्रोटीन होते हैं वो हमारी कोशिकाओं का निर्माण करते हैं, यानी कि मांसपेशियों को बनाते हैं, बॉडी मास बनाने में सहायता करते हैं। इसीलिए भारोत्तोलकों को ऐसी चीज़ें खानी चाहिए जिनमें प्रोटीन ज़्यादा हो। तो आपका डी ऑप्शन सही है। इसके बाद दूसरा क्वेश्चन है, रेखा की माँ किसके लिए रोजाना तालाब से लाए पानी में फिटकरी डालती है? तालाब से लाए पानी में फिटकरी क्यों डाली जाती है, ये आपको बताना है। हल्के निलंबित अपद्रव्यों को अवसादित करने के लिए या कठोर जल को मृदु जल में परिवर्तित करने के लिए या पानी में मौजूद रोगाणुओं को खत्म करने के लिए या पानी को रंग रहित करने के लिए। ठीक है, तो पानी को रंग रहित ऐसा कुछ होता नहीं है। पानी में रोगाणु होते हैं वो भी फिटकरी से सही नहीं होते हैं, ना तो कठोर जल को मृदु जल में परिवर्तित करती है। फिटकरी क्या होती है, अपद्रव्यों को जो उसमें कचरा मिला होता है उसको अवसादित कर देती है, उसको पानी से अलग कर देती है। तो इसमें आपका ए ऑप्शन सही है। हल्के निलंबित अपद्रव्यों को अवसादित करने के लिए पानी में फिटकरी मिलाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, खाद्य श्रृंखला की संकल्पना को पढ़ाने में विद्यार्थियों की अधिकतम भागीदारिता के लिए निम्नलिखित में से कौन सी शिक्षण व्यूह रचना सबसे प्रभावी होगी? ऐसा क्या करें जिससे शिक्षार्थी अधिकतम भागीदारिता प्रदर्शित करें? श्याम पट पर लिखी विभिन्न खाद्य श्रृंखलाओं के सभी उदाहरणों को देखकर लिखने के लिए विद्यार्थियों से कहना, या जीवों के प्ले कार्ड बनाने और विद्यार्थियों के समूह को विभिन्न खाद्य श्रृंखलाओं को सोचते हुए उन्हें व्यवस्थित करने के लिए कहना, या विभिन्न आवासों में चलने वाली संभावित खाद्य श्रृंखलाओं की खोज करने के लिए विद्यार्थियों को कहना, या विद्यार्थियों को इंटरनेट से संबंधित जानका-, जानकारी एकत्रित करने के लिए कहना। कौन सा ऑप्शन सही होगा जिससे विद्यार्थी ज़्यादा से ज़्यादा इंगेज करें, ज़्यादा से ज़्यादा भागीदारिता दिखाएं? तो देखो, विद्यार्थियों को इंटरनेट से संबंधित जानकारी स्वयं एकत्रित करने के लिए कहेंगे तो इससे ज़्यादा विद्यार्थी इंटरेस्टेड नहीं होंगे, शिक्षक की भी ज़रूरत होती है। विभिन्न आवासों में चलने वाली संभावित खाद्य श्रृंखलाओं की खोज करने के लिए विद्यार्थियों से कहना सही हो सकता है, पॉजिटिव है, ठीक है। अगर हम ए ऑप्शन को देखें तो ये तो बिल्कुल निगेटिव है, क्योंकि शिक्षार्थी श्याम पट से, ब्लैक बोर्ड से नकल करेंगे तो वो ज़्यादा प्रभावी नहीं होगा। लेकिन बी ऑप्शन में सबसे बढ़िया बात कही गई है कि जीवों के प्ले कार्ड बनाना और विद्यार्थियों के समूहों को विभिन्न खाद्य श्रृंखलाओं को सोचते हुए उन्हें व्यवस्थित करने के लिए कहना, इसमें बच्चा एक्टिव भी है, प्ले कार्ड के थ्रू उसको सिखाया जा रहा है, तो इसमें अधिकतम भागीदारिता विद्यार्थियों की रहेगी। बी ऑप्शन आपका सबसे सटीक है, इसीलिए बी ऑप्शन सही है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, रेत और नमक के मिश्रण को पृथक करने के लिए, अलग करने के लिए प्रक्रियाओं के निम्नलिखित चार क्रमों में से किसका उपयोग किया जाना चाहिए? बाष्पन, अवसादन, निस्तारण, निस्यंदन, या निस्तारण, अवसादन, बाष्पन, निस्यंदन, या अवसादन, निस्तारण, निस्यंदन, बाष्पन, या निस्यंदन, निस्तारण, बाष्पन, अवसादन। रेत और नमक के मिश्रण को अलग करना है तो इसमें से कौन सा क्रम अपनाना चाहिए? तो इसमें आपका डी ऑप्शन सही है। सबसे पहले निस्यंदन, उसके बाद निस्तारण, उसके बाद जो है निस्तारण बाष्पन, उसके बाद अवसादन का प्रयोग करते हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, एक विज्ञान शिक्षिका श्वसन प्रकरण पढ़ाने के बाद परीक्षा का आयोजन करती है और ये देखती है कि अधिकांश विद्यार्थी श्वसन और सांस लेने के बीच अंतर को नहीं समझते हैं। ये किसके कारण हो सकता है? बच्चे समझ नहीं पाए, ठीक है, तो ये उनकी कक्षा अध्यापिका नहीं है जिसने पढ़ाया, या विद्यार्थी प्रश्न को सही तरीके से नहीं समझ सके, या शिक्षार्थी जो शिक्षिका की कक्षा में प्रायः बहुत अनुशासनहीनता रहती है, या वह कक्षा में प्रभावी तरीके से संबंधित संकल्पना को व्याख्यात नहीं कर सकी। कौन सा ऑप्शन सही होगा अगर बच्चे कॉन्सेप्ट को अच्छी तरह से नहीं सीख सके?
ठीक है, ये हमें बताना है। तो देखो, ये उनकी कक्षा अध्यापिका नहीं है, ऐसा तो हमें कुछ यहाँ से समझ में आता नहीं है, नहीं हो सकता। विद्यार्थी प्रश्न को सही तरीके से नहीं समझ सके। देखो, विद्यार्थी सब कुछ समझ सकते हैं, अगर विद्यार्थी समझ नहीं पाए तो इसमें टीचर की कमी है, क्योंकि बाल केंद्रित शिक्षा में बच्चा हमेशा सही होता है, गलत होती है तो शिक्षक और शिक्षा व्यवस्था। तो बी ऑप्शन भी इसमें अभी हम छोड़ देते हैं। शिक्षिका की कक्षा में प्रायः बहुत अनुशासनहीनता रहती है, ऐसा भी यहाँ से कुछ नहीं मिलता है। लेकिन डी ऑप्शन में कहा गया है कि वह कक्षा में प्रभावी तरीके से संबंधित संकल्पना को व्याख्यात नहीं कर सकी। सही बात है, वो सही तरह से कॉन्सेप्ट को एक्सप्लेन नहीं कर सकी, तभी बच्चे श्वसन और सांस लेने के बीच अंतर नहीं समझ पाए। डी ऑप्शन आपका एकदम सही है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से भोजन बनाने का कौन सा तरीका अच्छा है, सबसे अच्छा है कि सब्जियों को काटना और उन्हें तब तक चलते पानी में धोना और उन्हें चलते पानी में धोना, या सब्जियों को काटने और पकाने से पहले उन्हें कुछ समय के लिए धूप में रखना, या बैक्टीरिया नष्ट करने के लिए सब्जियों को गहरा तलते हुए पकाना, या सब्जियों को अच्छी तरह से धोना और फिर काटना। सबसे पहले आपको वीडियो को रोककर अपने अकॉर्डिंग आंसर को चूज करना है, उसके बाद एक्सप्लेनेशन को सुना करें। तो देखो, ए में कहा गया है सब्जियों को काटना और उन्हें चलते पानी में धोना, बिल्कुल गलत बात है, इससे विटामिन्स धुल जाएँगे। सब्जियों को पहले धुला जाता है उसके बाद काटा जाता है, तो ए तो गलत हो गया। इसके बाद सब्जियों को काटने और पकाने से पहले उन्हें कुछ समय के लिए धूप में रखना, ये भी गलत बात है। ठीक है, धूप में रखेंगी तो वो सूख जाएँगी, विटामिन उसमें भी खत्म हो जाते हैं। बैक्टीरिया नष्ट करने के लिए सब्जियों को गहरा तलते हुए पकाना, ये भी गलत बात है। तले हुए भोजन स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होते हैं, इससे भी जो लाभदायक बैक्टीरिया होते हैं वो मर जाते हैं। सही ऑप्शन है आपका डी, सब्जियों को अच्छी तरह से सबसे पहले धोना और उसके बाद काटना। डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन की शिक्षिका वायु प्रकरण को पढ़ाते समय ये प्रदर्शित करना चाहती है कि वायु में भार होता है और वह जगह घेरती है। उसकी सहयोगी इस उद्देश्य के लिए उसे निम्नलिखित चार भिन्न गतिविधियाँ सुझाती है।
खाली उल्टा बीकर पानी की सतह के ऊपर रखें और उसे नीचे धकेलें। स्ट्रा के माध्यम से जूस को खींचें। गुब्बारा में हवा भरना। अगला है, दो भरे हुए गुब्बारे एक छड़ से बांधें तथा साम्यावस्था में ले जाएँ। अब किसी एक गुब्बारे को फोड़ दें। उपयुक्त जो ऊपर चार गतिविधियाँ दी गई हैं, इनमें से कौन सी गतिविधियाँ वांछनीय परिणामों को प्रदर्शित करेंगी, जैसा हम रिजल्ट चाहते हैं, डिजायरेबल रिजल्ट कौन-कौन सी प्रदर्शित करेंगी, ऐसा पता चले जिससे पता चले कि वायु स्थान घेरती है और वायु में भार होता है, वो कौन-कौन सी गतिविधियाँ होंगी। देखो ऑप्शन के अकॉर्डिंग विकल्प को चूज करना है, ठीक है। तो खाली उल्टा बीकर पानी की सतह के ऊपर रखें और उसे नीचे धकेलें, बिल्कुल सही है। ये तो आपका हंड्रेड परसेंट होगा, इससे बीकर नीचे नहीं जाएगा क्योंकि वायु स्थान गिरती है। लेकिन स्ट्रा के माध्यम से जूस को खींचना, गुब्बारे में हवा भरना, ये कहीं ना कहीं बहुत कम रिलेट करती हैं। डी भी सही तरह से रिलेट करता है कि दो भरे हुए गुब्बारे को अगर आप साम्यावस्था में ले जाएँगे और वहाँ पर एक गुब्बारे को फोड़ेंगे तो वहाँ पर क्या होगा, वायु एकदम से फैलेगी, तो इससे हमें पता चलेगा वायु स्थान गिरती है। ऐसा लगेगा थोड़ी देर के लिए हवा का झोंका आया हो, ठीक है। तो ए और डी तो हंड्रेड परसेंट है, इसीलिए इसमें आपका सही ऑप्शन है ए और डी। देखो ए तो हंड्रेड परसेंट होता, ए के साथ बी या सी थोड़े कम रिलेट करते हैं, डी सबसे ज़्यादा रिलेट करता है और हमें सबसे उचित विकल्प चुनना होता है, तो इसमें आपका ए ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है, वायु प्रदूषण प्रकरण पढ़ाने के लिए चार अलग-अलग विज्ञान शिक्षक चार तरह की शिक्षण पद्धतियों का प्रयोग करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी पद्धति सबसे ज़्यादा उचित है, यानी कि किससे वायु प्रदूषण अच्छी तरह से पढ़ाया जा सकता है। ठीक है, चार शिक्षण पद्धतियाँ दी गई हैं। पहले में कह रहे हैं वायु प्रदू-, विद्यार्थियों को वायु प्रदूषण पर वृत्तचित्र दिखाना, वृत्तचित्र या विद्यार्थियों से कहना कि वे दीपावली से पहले और बाद में वायु के नमूने इकट्ठे करें और उनकी गुणवत्ता का अध्ययन करते हुए निष्कर्षों को सारणीकृत करें, या विद्यार्थियों को पाठ्य पुस्तक में से प्रकरण का सस्वर पाठन करने के लिए कहना और संकल्पना शब्दावली का अर्थ स्पष्ट करना, या टॉपिक को पूरा करने के बाद अभ्यास में दिए गए सभी के उत्तर लिखवाना। कौन सा तरीका सबसे अच्छा होगा जिससे वायु प्रदूषण टॉपिक को पढ़ाया जा सके? तो देखो डी में क्या कह रहे हैं, टॉपिक को पूरा करने के बाद अभ्यास कराना, तो व्यवहारवादी बात हो गई, इससे ज़्यादा सही नहीं होगा, सही ये भी है, हमें इससे अच्छा ऑप्शन ढूंढना है। विद्यार्थियों को पाठ्य पुस्तक में से टॉपिक का स्वस्वर पढ़ने के लिए कहना, तो इसमें भी पुस्तकीय ज्ञान है, ठीक है, पाठ्य पुस्तक से बच्चा पढ़ रहा है। ए में कह रहे हैं विद्यार्थियों को वायु प्रदूषण पर वृत्त चित्र दिखाना, तो उसमें टीचर एक्टिव है, टीचर दिखा रहा है, लेकिन बी ऑप्शन में बच्चा एक्टिव है कि विद्यार्थियों से कहना कि वे दीपावली से पहले और बाद में वायु के नमूने इकट्ठे करें और उनकी गुणवत्ता का अध्ययन करते हुए निष्कर्षों को सारणीकृत करें। इसमें बच्चा ज़्यादा एक्टिव है और हमें पेडागोजी में वो ऑप्शन चूज करना है जिसमें बच्चा रचना करके सीख रहा है, ज़्यादा एक्टिव है, तो बी ऑप्शन आपका एकदम सही है। इसके बाद 69, एक शिक्षिका तनावग्रस्त बच्चे की पहचान कर सकती है जब बच्चा निम्नलिखित व्यवहार प्रदर्शित करता है। एक बच्चा तनावग्रस्त है, वो कैसा व्यवहार प्रदर्शित करेगा ये आपको बताना है। पढ़ाई में पूर्ण एका-, एकाग्रता प्रदर्शित करेगा, या बहुत बात करना, या हाइपर एक्टिविटी अति सक्रियता, या आक्रामक व्यवहार। तो देखो पढ़ाई में पूर्ण एकाग्र तो बिल्कुल नहीं होगा, ये तो 100% गलत है। बहुत बात भी नहीं करेगा। अगर कोई बच्चा टेंशन में है तो वो आक्रामक बिहा-, बिहेवियर करेगा, ठीक है, आक्रामक, आक्रामक, आक्रामक व्यवहार करेगा, ठीक है, डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। इसके बाद 70, पानी के साथ प्रयोग करते हुए ज्योति एक शिक्षिका है, ये देखती है कि स्टील की खाली कटोरी पानी पर तैरती है लेकिन लोहे की एक छोटी कील डूब जाती है। एक विद्यार्थी है, ठीक है, ज्योति, इसे किस तथ्य द्वारा व्याख्यात किया जा सकता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, किसमें ये एक्सप्लेन किया जा सकता है कि खाली कटोरी तैरती है और लोहे की कील डूब जाती है, कि स्टील की कटोरी पर लगने वाला बल उसके भार की तुलना में ज़्यादा है, जबकि लोहे की कील पर लगने वाला बल उसके भार की तुलना में कम है। सही बात है, जो स्टील की कटोरी है उस पर लगने वाला बल उसके भार की तुलना में कम है, तभी तो वो तैरती रहती है। लेकिन जो लोहे की कील है उसके भार की तुलना में उस पर लगने वाला बल कम है, ठीक है, ये तो आपका 200% सही है। बी में कह रहे हैं कि लोहे की कील पर लगने वाला बल उसके भार की तुलना में ज़्यादा है, नहीं, गलत बात, ज़्यादा होता तो वो डूबती क्यों। सी में कह रहे हैं लोहा पानी की तुलना में भारी है, सही बात है, लोहा पानी की तुलना में भारी है और स्टील पानी की तुलना में हल्का है, लेकिन ये गलत है, स्टील भी पानी की तुलना में भारी है।
डी में कह रहे हैं लोहा पानी की तुलना में हल्का है, लोहा पानी की तुलना में हल्का है, गलत है, लोहा पानी की तुलना में भारी है। तो ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। इसके बाद 71, निम्नलिखित में से जीवन प्रक्रियाओं का कौन सा युग्म पेड़ पौधों और जीव जंतुओं दोनों में मिलता है? प्रजनन और भोजन बनाना, प्रजनन और अंकुरण, वृद्धि और अंकुरण, वृद्धि और प्रजनन, वृद्धि और भोजन बनाना। कौन दोनों करते हैं? पेड़ पौधे और जीव जंतु। तो पेड़ पौधे और जीव जंतुओं दोनों में वृद्धि और प्रजनन मिलता है। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। इसके बाद 72, अंजलि की सहेली दांतों में क्षय से बचने के लिए निम्नलिखित चार तरीके बताती है कि दिन में दो बार ब्रश करें, इनेमल कम ना हो इसके लिए ब्रेसिस पहने, मिठाई, चॉकलेट और कार्बन डाइऑक्साइड युक्त पेय पदार्थ ना लें। सही बात है। खाने, हर खाने के बाद कुल्ला करें। अंजलि को उपर्युक्त तरीकों में से किसका अनुपालन करना चाहिए, कौन-कौन सी बात माननी चाहिए? तो देखो, दिन में दो बार ब्रश करें, बिल्कुल सही बात है, पॉजिटिव है। इनेमल कम ना हो इसके लिए ब्रेसिस पहने, ये भी सही है, लेकिन थोड़ी कम सही है क्योंकि ये एक कृत्रिम तरीका है। ठीक है, इसके बाद कह रहे हैं मिठाई, चॉकलेट और कार्बन डाइऑक्साइड युक्त पेय पदार्थ ना लें, बिल्कुल सही बात है। हर खाने के बाद कुल्ला करें, ये भी सही है, इससे दांतों के क्षय से बचा जा सकता है। देखो, अगर चारों ऑप्शन होते तो वो सही होता, लेकिन हमसे यहाँ पर तीन ज़्यादा से ज़्यादा दिए गए हैं, तो हमें ए सी डी तो हंड्रेड परसेंट करना है, इसीलिए ए ऑप्शन सही है। ठीक है, ए सी डी। लेकिन अगर एक ऑप्शन ऐसा होता जिसमें ए बी सी डी चारों है तो वो बिल्कुल सही होता। ठीक है, अगला क्वेश्चन है सेवेंटी थ्री, नीचे दिए गए वेन डायग्राम, वेन आरेख का अध्ययन कीजिए। ठीक है, ये वाला सर्किल आपका जमीन पर रहने वाले जीव जंतु और ये पानी में रहने वाले जीव जंतु, अंडे में रह, अंडे देने वाले जीव जंतु। अब जो एक्स है वो तीनों में कॉमन है, तो हमसे पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन से जीव जंतु एक्स में रखे जा सकते हैं। तो जो एक्स होगा वो हंड्रेड परसेंट जमीन पर भी रह लेगा, ठीक है, पानी में भी रहने वाला होगा और अंडे देने वाला भी होगा। ऐसा जीव जंतु होना चाहिए जो जमीन पर भी रह ले, पानी में भी रह ले, यानी कि उभयचर हो और अंडे भी देता हो। तो जो आपकी ईल, सर्प मीन है, ठीक है, शार्क है, मछली है, ये सभी मछलियां हैं, तो ये केवल जल में ही रह पाएंगी। लेकिन जो मगरमच्छ है वो जल में भी रह लेगा, थल में भी रह लेगा, ठीक है, और अंडे भी देता है, इसीलिए इसमें आपका डी ऑप्शन सही है, एक्स वाला मगरमच्छ होगा।
इसके बाद अगला क्वेश्चन है, किसके लिए मछली घर एक्वेरियम में हवा वाला पंप रखा जाता है? ठीक है, मछली घर में हवा वाला पंप क्यों रखा जाता है? जलीय पौधों को अधिक कार्बन डाइऑक्साइड उपलब्ध कराने के लिए, या अधिक ऑक्सीजन को पानी में घुलने देने के लिए, या मछली एक्वेरियम की शोभा बढ़ाने के लिए, या पानी को साफ करने के लिए। एक हवा वाला पंप क्यों रखा जाता है? तो इसका काम होता है कि जल में ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन घुल पाए, क्योंकि अगर ऑक्सीजन खत्म हो जाएगी तो मछलियाँ मर जाएंगी। ठीक है, इसके लिए एक्वेरियम का पानी भी बदला जाता है। तो इसमें आपका बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। ठीक है, इसके बाद 75, जब एक मछली को पहले से उबले लेकिन कमरे के तापमान पर ठंडे किए गए पानी से भरे एक्वेरियम में डाला जाता है, यानी कि पानी को पहले उबाला गया, उसके बाद उसको सामान्य ताप पर कर दिया गया, ठीक है, ठंडा कर दिया गया, अब उसमें एक मछली को डाला गया तो ये मर जाती है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि मछली घर का पानी कैसा हो जाता है, ऑक्सीजन रहित है, या मछली द्वारा पीने के योग्य नहीं है, या खनिज रहित है, या मछली के तैरने के योग्य नहीं है। तो देखो, पानी में जब हम उबालते हैं तो ऑक्सीजन बिल्कुल खत्म तो नहीं होता, ऑक्सीजन कम हो जाता है, लेकिन जो खनिज होते हैं वो बिल्कुल खत्म हो जाते हैं। और मछली को दोनों की आवश्यकता होती है, पानी भी जरूरी है, खनिज सबसे ज़्यादा जरूरी है। तो ऑक्सीजन बिल्कुल तो खत्म नहीं होता है, ठीक है। तो इसमें आपका मछली द्वारा पीने योग्य नहीं है, ये तो बिल्कुल नहीं हो सकता, और मछली के तैरने योग्य नहीं है, ये भी नहीं हो सकता। दो ऑप्शन पर आपकी बात है कि खनिज रहित है या ऑक्सीजन रहित है। तो इसमें सबसे सही सी ऑप्शन है, क्योंकि ऑक्सीजन उसमें भी होता है लेकिन कम होता है, ठीक है, लेकिन खनिज बिल्कुल नहीं रहते, जिससे उसको कुछ भी एनर्जी देने के लिए नहीं रहता, तो वह मर जाती है, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा चांद की सतह की विशेषताओं के बारे में सबसे अच्छा वर्णन करता है? चांद की सतह के बारे में बताना है। पानी नहीं है, पर्याप्त हवा, ऊंचे पहाड़ हैं, या पानी नहीं, गहरे गर्त, ऊंचे पहाड़, या हवा नहीं, गुरुत्व नहीं, पानी नहीं, या हवा नहीं, गुरुत्व नहीं, समतल नहीं। तो देखो, हमें पता है चंद्रमा पर गुरुत्व तो होता है, पृथ्वी का एक बटा छः चंद्रमा पर ग्रेविटेशन होता है। तो दो सी और डी तो आपके बिल्कुल गलत हो गए, क्योंकि इसमें गुरुत्व नहीं कहा गया। इसके अलावा आपको पता होना चाहिए चंद्रमा पर ना तो पानी है ना ही हवा है। हालांकि पानी अभी थोड़ा बहुत खोजा गया है, लेकिन हम वैसा नहीं कह सकते जैसा अपनी पृथ्वी पर है, ठीक है।
तो हवा नहीं, यानी कि ए वाला भी गलत हो जाएगा। तो सबसे सटीक आंसर है बी, कि चंद्रमा पर पानी भी नहीं है, गहरे गर्त, ठीक है, यानी कि कहीं पर पहाड़ है तो कहीं पर खाई है, ठीक है, बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है, आरती एक पोस्टर पर एक बीमारी की रोकथाम से संबंधित निम्नलिखित सावधानियाँ पढ़ती है। पोस्टर लगा है, उस पर सावधानियाँ लिखी हैं कि अपने आसपास पानी को जमा ना होने दें, पानी के बर्तनों, कूलरों और टंकियों को साफ रखें, यदि कुछ जगहों पर पानी इकट्ठा हो जाता है तो तेल का छिड़काव करें, स्वयं के बचने के लिए जाली का प्रयोग करें। पोस्टर का क्या उद्देश्य है, किसके फैलने के बारे में जागरूकता पैदा कर रहा है पोस्टर? चेचक और मलेरिया, डेंगू और आई फ्लू, टाइफाइड और हैजा, डेंगू और जापानी मस्तिष्क ज्वर। तो आपको ऐसे पता चल गया होगा जो पोस्टर है वो ऐसे रोगों के बारे में जागरूकता फैला रहा है जो मच्छरों से फैलते हैं, क्योंकि अपने आसपास पानी को जमा ना होने दें, कूलर और टंकियों को साफ रखें, ठीक है, पानी इकट्ठा हो जाता है तो वहाँ पर तेल का छिड़काव करें। तेल का छिड़काव करने से क्या होता है, वो ऑक्सीजन पानी से अलग कर देता है, ऑक्सीजन नहीं मिल पाती है और मच्छर के अंडे मर जाते हैं। और स्वयं के बचाव के लिए जाली का यानी कि मच्छरदानी का प्रयोग करें तो हंड्रेड परसेंट ऐसी बीमारी होगी जो मच्छरों से फैलती होगी। तो चेचक वायरस वाला है, ठीक है, ए ऑप्शन गलत हो गया। डेंगू और आई फ्लू, आई फ्लू मक्खियों वाला है, टाइफाइड और हैजा ये दोनों गंदे पानी से फैलती है, सी भी गलत हो गया। लेकिन डी ऑप्शन बिल्कुल सही है, डेंगू और जापानी मस्तिष्क ज्वर ये दोनों आपकी मच्छर से फैलने वाले रोग हैं, तो इसके बारे में जागरूकता फैला रहा है। सतहत्तर का डी ऑप्शन आपका सही है। नेक्स्ट है सेवेंटी एट, निम्नलिखित में से कौन से शब्द समूह आपस में निकटतम रूप से संबंधित नहीं है? देखो एक ऑप्शन ऐसा है जिसमें निकटतम रूप से संबंधित है, ठीक है, कौन से निकटतम रूप से संबंधित है हमसे पूछा गया है। तीन निकटतम रूप से संबंधित नहीं है, लौह मलेरिया अनीमिया रक्त, लौह हीमोग्लोबिन अनीमिया आंवला, मच्छर डेंगू लौह गुण, मच्छर मलेरिया अनीमिया और रक्त अल्पता। तो अगर हम देखें मच्छर और मलेरिया का तो संबंध है क्योंकि मलेरिया मच्छर के थ्रू फैलता है, लेकिन इसका अनीमिया से कोई भी संबंध नहीं है, ठीक है। मच्छर से डेंगू फैलता है, इसका संबंध है, लेकिन इसका लौह से कोई संबंध नहीं है। तो ये दोनों तो अभी गलत हो गए, सी और डी। अगर हम ए ऑप्शन को देखें तो लौह का मलेरिया से कोई संबंध नहीं है, मलेरिया का एनीमिया से कोई संबंध नहीं है। बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है, लौह का हीमोग्लोबिन से संबंध है क्योंकि हीमोग्लोबिन में आयरन पाया जाता है और लौह की कमी से एनीमिया रोग हो जाता है और एनीमिया रोग को उपचार के लिए आंवला का प्रयोग करते हैं जिसमें आयरन पाया जाता है, आंवला खाते हैं, ठीक है, पालक खाते हैं, ऐसी पत्तेदार सब्जियाँ जिसमें आयरन पाया जाता हो। तो बी है निकटतम रूप से आपस में संबंधित है, बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। इसके बाद 79, अभिभावक शिक्षक अंतःक्रियाओं को उपलब्ध कराने का मुख्य उद्देश्य है। ऐसी अंतःक्रियाएं जिसमें टीचर और बच्चों के पेरेंट्स मिल रहे हैं, तो उनका उद्देश्य क्या होता है? पुनर्बलन और सुधार के लिए बच्चों की योग्यताओं और कमजोरियों के बारे में चर्चा करना, या एक दूसरे के साथ सामाजिक संबंध विकसित करना, या एक दूसरे की कमियों को उजागर करना, या विद्यालय में हो रही क्रियाकलाप, हो रहे क्रियाकलापों के बारे में जानकारी को साझा करना। इसका उद्देश्य क्या होता है? टीचर और अभिभावकों का मिलना। तो विद्यालय में हो रहे क्रियाकलापों के बारे में जानकारी करना ऐसा तो नहीं है, ठीक है, एक दूसरे की कमियों को उजागर करना, शिक्षक अभिभावकों की कमियां बता रहा है, अभिभावक शिक्षकों की कमियां बता रहे हैं, ऐसा भी नहीं है। एक दूसरे के साथ सामाजिक संबंध करना, ये उद्देश्य नहीं होता है, लेकिन एक्चुअल में तो ऐसा ही होता है, ठीक है। इसका उद्देश्य है कि पुनर्बलन और सुधार के लिए बच्चों की योग्यताओं, बच्चों का फीडबैक कि आपका बच्चा कैसा कर रहा है, उसको कैसे और अच्छा किया जा सकता है। तो पुनर्बलन और सुधार के लिए बच्चों की योग्यताओं और कमजोरियों के बारे में चर्चा करना, ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है 80, ये पढ़ाते समय कि कुछ समय के लिए खाद्य पदार्थों को किस तरह से ताज़ा रखा जा सकता है, कुछ समय तक हम खाद्य पदार्थों को कैसे सुरक्षित रख सकते हैं, ताज़ा रख सकते हैं। राधा अपनी कक्षा में निम्नलिखित अनेक तकनीकी की परिगणना करती है, अनेक तकनीकियां बताती है, ठीक है। ये तकनीकियां आपकी दी गई हैं कि उसे कटोरी में रखती है तथा कटोरी को एक खुले बर्तन में रख देती है जिसमें ठंडा पानी है, या उसे एक गीले कपड़े में लपेट देती है। अगली है कि उसे धूप में खुला फैला देती है, या उसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काटती है और अंधेरे में रख देती है। उपयुक्त तकनीकी बी के लिए वह निम्नलिखित किस खाद्य पदार्थ की ओर संकेत की रही है, कर रही है, यानी कि जो तकनीकी बी है ये वाली है कि उसे गीले कपड़े में लपेट देती है। गीले कपड़े में लपेट कर कुछ देर तक किसको सुरक्षित रखा जा सकता है, आपको ये बताना है। बी तकनीकी किसके लिए प्रयोग की जा सकती है, तो प्याज और लहसुन के लिए प्रयोग की जाती है, हरे धनिए के लिए प्रयोग की जा सकती है, या काजू बर्फी के लिए प्रयोग की जा सकती है या पके हुए चावलों के लिए प्रयोग की जा सकती है। तो सिंपल सा क्वेश्चन है। देखो, प्याज और लहसुन दोनों नमी से दूर रखे जाते हैं, तो गीले कपड़े में लपेट कर इनको तो बिल्कुल ही नहीं रखा जाएगा। ठीक है, काजू बर्फी ये भी गीले कपड़े में लपेट कर थोड़ी की जाती है, पके हुए चावल भी नहीं रखे जाते हैं। लेकिन जो हरा धनिया है उसको गीले कपड़े में लपेट कर हम कुछ देर तक उसको ताज़ा रख सकते हैं। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है, कक्षा पाँच के विद्यार्थियों को घर्षण फ्रिक्शन टॉपिक पढ़ाते समय शिक्षिका ये समझाने के लिए अनेक उदाहरण देती है कि घर्षण हमारे लिए कई तरीकों से उपयोगी है। सही बात भी है, फ्रिक्शन हमारे लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है। उसके द्वारा दिए गए निम्नलिखित उदाहरणों में से कौन सा गलत है? ठीक है, उसने चार एग्जाम्पल दिए, तीन तो सही है घर्षण के संबंध में, फ्रिक्शन के संबंध में, लेकिन एक गलत है। हमें गलत वाला ही बताना है कि हमारे जूतों और जमीन के बीच होने वाले घर्षण के कारण ही हम चल पाते हैं, या ऊर्ध्वाधर रूप से ऊर्ध्वाधर रूप से ऊपर फेंकी गई वस्तु घर्षण के कारण हमेशा हमारे पास ही वापस आती है, या ब्रेक लगाने पर वाहन रुक जाते हैं, या पेन की नोक और पेपर के बीच होने वाला घर्षण के कारण ही हम लिख पाते हैं। तो ए में कह रहे हैं हमारे जूतों और जमीन के बीच होने वाले घर्षण के कारण ही हम चल पाते हैं, बिल्कुल सही बात है। घर्षण को आप ऐसे समझ सकते हैं खुरदुरापन, जिसमें ज़्यादा खुरदुरापन वो वस्तु ज़्यादा घर्षण उसमें होगा। तो अगर चिकनी जगह हो तो उस पर हम फिसल जाते हैं, चल नहीं पाते हैं, तो घर्षण के कारण ही हम चल पाते हैं। ठीक है, सही बात है। डी में कह रहे हैं कि पेन की नोक और पेपर के बीच होने वाले घर्षण के कारण ही हम लिख पाते हैं, ये बात भी सही है। पेन अगर पेपर बहुत ज़्यादा चिकना है तो उस पर हमें लिखने में दिक्कत होती है, कंपेयर अगर खुरदरा पेपर है उस पर ज़्यादा अच्छा हम लिख सकते हैं। ठीक है, ब्रेक लगाने पर वाहन रुक जाते हैं, ये भी घर्षण का एग्जाम्पल है। अगर घर्षण ना हो तो वाहन रुकेंगे नहीं। ठीक है, ब्रेक आप कितनी भी लगाएं। लेकिन बी ऑप्शन है कि ऊर्ध्वाधर रूप से फेंकी गई वस्तु घर्षण के कारण हमेशा हमारे पास वापस आती है, ऐसा घर्षण के कारण नहीं होता है। ये पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण गुरुत्वाकर्षण के कारण होता है कि कोई भी वस्तु जब हम ऊपर फेंकते हैं तो वापस वो हमारे पास ही आ जाती है। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है, जो कि गलत एग्जाम्पल है। ठीक है, और हमसे गलत ही पूछा गया था। अगला क्वेश्चन है 82, सभी बड़े शहरों, सभी बड़े शहर सड़कों पर भारी संख्या में वाहनों के कारण पर्यावरण प्रदूषण की समस्या का सामना कर रहे हैं। पर्यावरण संरक्षण के लिए शहर के लोग व्यक्तिगत रूप से किसके माध्यम से अपना सहयोग दे सकते हैं? वे क्या करें जिससे वो पर्यावरण प्रदूषण की समस्या को कम कर सके, पर्यावरण संरक्षण को बढ़ावा दे सके? ऐसा वो कैसे कर सकते हैं? आने जाने के लिए सर्वाधिक यातायात व्यवस्था का प्रयोग करके, या अक्सर घर से बाहर जाने से बचें, या व्यक्तिगत वाहन जैसे स्कूटर, कार आदि नहीं रखें, या पर्यावरण सुरक्षित सीमा के लिए व्यक्तिगत वाहन के इंजन की नियमित रूप से जाँच कराने। तो देखो, पर्यावरण सुरक्षित सीमा के लिए व्यक्तिगत वाहन के इंजन की नियमित रूप से जाँच कराना बिल्कुल सही बात है, सही हो सकती है, ठीक है, सही बात है। व्यक्तिगत वाहन जैसे स्कूटर, कार आदि नहीं रखना, ये तो कहीं रिलेट नहीं करता। ज़रूरत होगी तो इंसान रखेगा ही। अक्सर घर से बाहर जाने से बचने, घर से बाहर ही नहीं जाएँगे तो अपने काम कैसे कर पाएँगे, ठीक है, ये भी नहीं है। लेकिन सबसे सही ए ऑप्शन है कि आने जाने के लिए सर्वाधिक यातायात व्यवस्था का प्रयोग करने, यानी कि जो व्यक्तिगत वाहन है, सार्वजनिक वाहनों का ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग करें तो इससे पर्यावरण प्रदूषण की समस्या से निपटा जा सकता है। छोटे से काम के लिए अपने निजी वाहन को ना ले जाएँ, ठीक है, अगर ज़्यादा ज़रूरी ना हो। ज़्यादा से ज़्यादा सार्वजनिक वाहनों का प्रयोग करें। सबसे सटीक ए ऑप्शन है, डी भी सही है लेकिन सबसे सही ए है। इसके बाद अगला है तिरासीवा क्वेश्चन। कक्षा पाँच का समीर अक्सर समय पर पर्यावरण अध्ययन की शिक्षिका के पास दत्त कार्य जमा नहीं करता। इससे निपटने का सर्वोत्तम सुधारात्मक उपाय क्या हो सकता है? उसे खेलकूद की कक्षा में जाने से रोकना या अनियमितता के कारण का पता लगाना और समीर को परामर्श देना, या उसकी अनियमितता अनियमितता के बारे में अभिभावकों के लिए एक नोट लिखना, या इस बात के विषय में प्रधानाचार्य को सूचित करना। अगर कोई बच्चा रेगुलरली जो आप कार्य दे रहे हैं वो नहीं कर रहा है तो उसको आप कैसे सुधारेंगे? देखो, इस विषय में प्रधानाचार्य को सूचित करेंगे तो ये कहीं रिलेट नहीं करता, सही नहीं है। आप टीचर हैं, आप भी समस्या को सुधार सकते हैं। उसकी अनियमितता के बारे में अभिभावकों के लिए एक नोट लिखेंगे, ये भी सही नहीं है, ठीक है। उसे खेलकूद की कक्षा में जाने से रोकेंगे, ये भी सही नहीं है। सबसे सही बी ऑप्शन है कि अनियमितता के कारण का पता लगाएँगे, वो रेगुलर क्यों नहीं है उसकी वजह जानेंगे, फिर उसके अकॉर्डिंग उसको परामर्श देंगे। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है, इसीलिए बी ऑप्शन सही होता है। इसके बाद 84, वायु हर जगह है, प्रकरण टॉपिक को पढ़ा रहा है कोई शिक्षक कि वायु हर जगह है। पढ़ाते समय एक शिक्षक विद्यार्थियों से निम्नलिखित प्रश्न पूछता है, ठीक है, ये शिक्षक जो है विद्यार्थियों से प्रश्न पूछता है कि क्या मृदा में वायु है, क्या पानी के अंदर वायु है, क्या हमारे शरीर के अंदर वायु है, क्या हमारी हड्डियों में वायु है। क्योंकि टॉपिक क्या पढ़ा है, वायु हर जगह है, वायु सर्वत्र है, ठीक है। तो शिक्षक शिक्षार्थियों में निम्नलिखित में से कौन सा कौशल विकसित करने का प्रयास कर रहा है? चिंतन कौशल, संवेगात्मक कौशल, वर्गीकरण कौशल या अवलोकन कौशल। तो देखो संवेगों की यहाँ पर बात नहीं हो रही है, वर्गीकरण की भी बात नहीं हो रही है, अवलोकन की भी बात नहीं हो रही है, लेकिन बच्चों से सोचने को मजबूर करेंगे ऐसे क्वेश्चन जब वो पूछेगा कि क्या मृदा में वायु है, अब बच्चा देख तो पाएगा नहीं तो अवलोकन भी नहीं होगा, लेकिन बच्चा सोचेगा जरूर कि मृदा में वायु है, पानी के अंदर वायु है, हमारे शरीर में वायु है, हमारी हड्डियों में वायु है, तो इसमें चिंतन कौशल विकसित होगा, ठीक है। ए ऑप्शन बिल्कुल सही है और इसका एक्सप्लेनेशन में आंसर आपका गलत है, ठीक है, यहाँ पर आप ए कर लेना। इसके बाद पचासीवा क्वेश्चन है, एक कक्षा में औसत से कम वाले चार विद्यार्थी हैं, उन्हें अन्य विद्यार्थियों के समान लाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी व्यूह रचना सबसे प्रभावी होगी? औसत से कम वाले चार विद्यार्थी हैं, हम उन्हें अन्य विद्यार्थियों के समान लाना चाहते हैं, तो हम क्या करेंगे? उनके अधिगम के कमजोर क्षेत्रों की पहचान करना और उसके अनुसार सुधारात्मक उपाय उपलब्ध कराना बिल्कुल सही ऑप्शन है। अब हमें देखना है इससे सही ऑप्शन हो सकता है। ये सुनिश्चित करना कि वे नियमित रूप से विद्यालय आए, ऐसा नहीं है, ठीक है। हम ये सुनिश्चित करेंगे कि वो रोज विद्यालय आएंगे, लेकिन इससे ये थोड़ी होगा कि वो हम उनकी कमजोरियों को पहचान पाएँ। केवल विद्यालय आने से भी कुछ नहीं होगा। उन्हें घर पर करने के लिए अतिरिक्त दत्त कार्य देना, ज़्यादा होमवर्क देना गलत माना जाता है, ठीक है। उन्हें अगली पंक्ति में बैठाना और उसके काम का लगातार पर्यवेक्षण, लगातार पर्यवेक्षण, लगातार निगरानी भी गलत बात है। बच्चे को स्वतंत्र रूप से सीखने दो, आप ज़्यादा देखेंगे तो वो नहीं सीख पाएगा, ठीक है, हिचकिचाता रहेगा। तो सबसे सही है डी, ए ऑप्शन की उसके उनके अधिगम के कमजोर क्षेत्रों की पहचान करेंगे कि वो किस क्षेत्र में कमजोर हैं और उसके अनुसार सुधारात्मक उपचारात्मक शिक्षण करेंगे, सुधार सुधारात्मक उपाय उपलब्ध कराएंगे। सबसे सटीक ए ऑप्शन सही है। सही तो और भी हो सकते हैं, लेकिन हमें CTET में सबसे सटीक ऑप्शन चूज करना होता है, तो ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। इसके बाद छियासीवां क्वेश्चन है, एक संतुलित प्रश्न पत्र बनाने के लिए निम्नलिखित चरणों के क्रम में से कौन सा सही तरीका है? एक सही तरह का संतुलित प्रश्न पत्र बनाना चाहते हैं तो सबसे पहले आप डिजाइन तैयार करेंगे, प्रश्न लिखेंगे, अंक योजना तैयार करना, ब्लूप्रिंट से मिलान करना, या प्रश्न लिखना और उसका संपादन करना, डिजाइन से मिलान करना, ब्लूप्रिंट रूपरेखा तैयार करना। तो कौन सा क्रम होगा ये आपको बताना है। क्वेश्चन आप पढ़ लें। तो देखो सबसे पहले प्रश्न पत्र हम बनाना चाहते हैं, सबसे पहले तो डिजाइन तैयार करेंगे, ठीक है, इसके बाद ब्लूप्रिंट तैयार करना, उसके बाद क्वेश्चन लिखेंगे और उसके बाद उसका संपादन। सबसे लास्ट में आती है अंक योजना, यानी कि इसमें आपका डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। इसके बाद सतासीवां क्वेश्चन है, एक कक्षा के अनुभाग आ सेक्शन ए को पेट्रोलियम और कोयले के भंडारों में रिक्तीकरण, जो पेट्रोलियम और कोयले का भंडार है वो कम होता जा रहा है, प्रकरण टॉपिक को पढ़ाने के लिए मल्टीमीडिया कैप्सूल का प्रयोग किया गया, जबकि अनुभाग बी सेक्शन बी वालों को ग्रीन बोर्ड पर आरेख बनाते हुए पढ़ाया गया। ठीक है, सेक्शन ए वाले हैं उनको मल्टीमीडिया यानी कि वीडियोज ऑडियो वीडियो के थ्रू पढ़ाया गया, ऐसे समझ लो। और सेक्शन बी वाले हैं उनको केवल ग्रीन बोर्ड पर आरेख बनाते हुए पढ़ाया गया। तो बाद में ये पाया गया कि अनुभाग आ सेक्शन ए के विद्यार्थियों ने एक बेहतर सीमा तक टॉपिक को समझ लिया है। ऐसा होने का कारण क्या हो सकता है, ऐसी वजह क्या हो सकती है? देखो सेक्शन ए वालों को मल्टीमीडिया कैप्सूल के थ्रू समझाया गया, सेक्शन बी वालों को ग्रीन बोर्ड पर रेखा चित्र बनाकर समझाया गया। तो अच्छी तरह तो समझ में ए वालों को ही आएगा, ठीक है, जो पेट्रोलियम के खत्म हो रहे हैं उसके बारे में। तो इसकी वजह क्या हो सकती है ये हमें बताना है। बहु उपागम दैनिक जीवन स्थितियों के अधिक नज़दीक है या मल्टीमीडिया सामग्रियों का प्रयोग अपेक्षाकृत अधिक महँगा है, इससे ये वजह हमें पता चलती है। या दृश्य श्रव्य सामग्रियाँ बेहतर संधारण, ठीक है, के लिए सभी इंद्रियों को शामिल करती हैं, या ग्रीन बोर्ड एक अच्छी दृश्य सामग्री नहीं है। तो ग्रीन बोर्ड एक अच्छी दृश्य सामग्री नहीं है, ये तो हमें इससे नहीं पता चलता, हमें दो में कंपेयर करना है, ठीक है। बहु उपागम दैनिक जीवन स्थितियों के अधिक नज़दीक है, ठीक है, थोड़ी पॉजिटिव बात है। मल्टीमीडिया सामग्रियों का प्रयोग अपेक्षाकृत मितव्ययी है, खर्चीला है, ये तो बिल्कुल गलत है, इसका यहाँ से कोई रिलेशन ही नहीं है। लेकिन सबसे सटीक सी ऑप्शन है कि दृश्य श्रव्य सामग्रियाँ जो होती हैं बेहतर संधारण, ठीक है, संरक्षण यानी कि एक्सप्लेनेशन जो चीज़ है उसको सामने लाने में, प्रत्यक्षीकरण करने के लिए सभी इंद्रियों को शामिल करती हैं। इसमें सभी इंद्रियाँ एक्टिव होती हैं, हमें दिखाई पड़ती है तो आँख एक्टिव है, सुनाई पड़ता है तो कान एक्टिव है, ठीक है।
तो दृश्य श्रव्य सामग्रियों के थ्रू हम अच्छी तरह से सीख पाते हैं, इसीलिए अनुभाग ए वालों ने सही तरह से लर्निंग की है, ठीक है, क्योंकि उनको मल्टीमीडिया दृश्य श्रव्य सामग्रियों से सिखाया गया। अगला है अठासीवां क्वेश्चन, कक्षा में पोषण प्रकरण का परिचय अधिक प्रभावी तरीके से देने के लिए एक शिक्षक को क्या करना चाहिए? विद्यार्थियों को अपने टिफिन बॉक्स खोलने और उनकी सामग्री को देखने के लिए कहना चाहिए तथा बाद में शिक्षक को व्याख्या करनी चाहिए, या पोषक तत्वों से भरपूर विभिन्न भोजन के उदाहरण देने चाहिए, या श्याम पट पर पाचन तंत्र का आरेख बनाना चाहिए, या मानव दांतों का प्रतिरूप दिखाना चाहिए। तो आपको वो ऑप्शन चूज करना है जिसमें बच्चा एक्टिव हो। तो मानव दांतों का प्रतिरूप दिखाएगा, इसमें टीचर एक्टिव है। श्याम पट पर चित्र बनाएगा, टीचर एक्टिव है, ठीक है। पोषक तत्वों से भरपूर विभिन्न भोजन के उदाहरण देना चाहिए, तो इसमें भी टीचर एक्टिव है। लेकिन ए ऑप्शन एकदम 200% सही है क्योंकि इसमें बच्चे एक्टिव हैं, विद्यार्थियों को रियल लाइफ से कनेक्ट करके सिखाया जा रहा है, उनको अपने टिफिन बॉक्स खोलने और उनकी सामग्री भोजन को देखने के लिए कहना तथा बाद में शिक्षक व्याख्या करता है। तो इससे बच्चों के संदर्भ के अनुसार उनको सिखाया जा रहा है और जहाँ पर संदर्भ के अनुसार सिखाया जाता है वो बिल्कुल सही ऑप्शन होता है, ठीक है। तो अट्ठासीवां का आपका ए ऑप्शन है, बच्चों को रियल लाइफ से कनेक्ट करके सिखाया जाता है, जिससे इस जो ज्ञान होता है वो स्थायी होता है, ठीक है। इसके बाद नवासी, शामिल करना यानी कि इंगेज, खोजबीन करना एक्सप्लोर, व्याख्या करना एक्सप्लेन, विस्तार देना एलेबोरेट और मूल्यांकन करना इवेल्युएट। विज्ञान के प्रभावी शिक्षण से जुड़े पाँच महत्वपूर्ण ई हैं, फाइव ई का concept engage, explore, explain, elaborate, evaluate, ठीक है। अंकुरण के लिए आवश्यक स्थितियाँ की संकल्पना से जुड़े व्यवहारिक अनुभवों को विद्यार्थियों को उपलब्ध कराते समय एक विज्ञान शिक्षक उनसे निम्नलिखित गतिविधियाँ कराने के लिए कहती है। कौन-कौन सी गतिविधियाँ? कि बीजों को रात भर पानी में रखें और उन्हें सूती गीले कपड़े में रखें। इसके बाद दो दिनों बाद बीजों का अवलोकन करें और आए परिवर्तनों को रिकॉर्ड करें, पुस्तक पढ़ें और दिए गए कार्यपत्रक का काम करें। तो इनमें शिक्षक द्वारा दी गई उपयुक्त गतिविधियों में इन पाँचों में से कौन से शामिल नहीं होते? यानी कि अगर कोई बच्चा ये तीन काम करता है तो उसमें कौन सी गतिविधि शामिल नहीं होगी, ठीक है, कौन से ऑप्शन वाली गतिविधियाँ शामिल नहीं होंगी, ये हमें बताना है। सबसे पहले आप क्वेश्चन को ध्यान से देख लें।
शिक्षक द्वारा दी गई उपयुक्त गतिविधियों में से इन पांचों में से कौन सी शामिल नहीं होंगी, ये हमें बताना है। तो देखो, बच्चा जो है इवेल्युएट बाद में मूल्यांकन तो करेगा, जब वो अवलोकन कर रहा है, परिवर्तनों को रिकॉर्ड कर रहा है तो इवेल्युएशन तो करेगा, लेकिन वो एक्सप्लोर यहाँ पर कुछ भी नहीं करेगा, खोजबीन कुछ भी नहीं करेगा। ठीक है, इसके बाद यहाँ पर इंगेजमेंट जो इंगेज है वो भी नहीं होगा, लेकिन बच्चा एक्सप्लेन तो करेगा। ठीक है, तो इसमें सबसे सही आपका सी ऑप्शन होना चाहिए, इंगेज और एक्सप्लोर बच्चा ये दो क्रियाएं नहीं करेगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन, भारत में समृद्ध वनस्पति जात यानी कि बहुत सारी वनस्पतियां और प्राणी जगत के बारे में पढ़ाने के बाद विद्यालय द्वारा प्राथमिक कक्षाओं के विद्यार्थियों को रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान ले जाया जाता है। ठीक है, पहले क्लास में पढ़ाया गया, उसके बाद प्राणी उद्यान में बच्चों को ले जाया जाता है। ये विद्यार्थियों में क्या सीखने में सहायता करेगा? ठीक है, कक्षीय अधिगम की वास्तविक जीवन स्थितियों के साथ जोड़ने में सहायता करेगा, या पर्यावरण संरक्षण के कौशलों का विकास करेगा, या बाहरी भ्रमण में दोस्तों के साथ मजा लेने का में सहायता करेगा, या प्रकृति के प्रति सम्मान विकसित करने में विद्यार्थियों की सहायता करेगा। अगर बच्चे को क्लास में पढ़ाने के बाद उसको किसी राष्ट्रीय उद्यान ले जाया जाता है तो इससे क्या होगा? देखो, प्रकृति के प्रति सम्मान विकसित करने में सहायता करेगा, सही बात है, लेकिन बाहरी भ्रमण में दोस्तों के साथ मजा लेना तो बिल्कुल निगेटिव हो गया। पर्यावरण संरक्षण के कौशलों का विकास करेगा, ये भी सही है, लेकिन सबसे सही है तो इसमें सबसे सही आपका ए ऑप्शन होगा, जो कक्षा में पढ़ा रहे हैं उसको रियल लाइफ से कनेक्ट करने में बच्चों की मदद करेगा। ठीक है, तो आपका CDP का यहाँ पर जो है PYQ सॉल्व होता है। मिलते हैं किसी नई वीडियो में। Thanks for watching.